हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करेंगे क्लास नाइन का third chapter factorization of polynomials. और ये आप लोगों के लिए बिल्कुल भी नया नहीं है, क्लास एट में आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हो Factorization of Polynomials. Class eight में क्या था कि हमने ये तीन फार्मूला पढ़ा था, ए प्लस बी का whole square, a minus B का होल स्क्वायर और a square minus b square. जितने भी क्वेश्चंस थे वो सारे इस फॉर्मूले से रिलेटेड थे। क्लास नाइन में क्या होगा कि आपके पास कुछ न्यू फॉर्मूले आएंगे, a plus b plus c का whole square, a plus b का whole cube, a minus b का whole cube, a cube plus b cube और a cube minus b cube. तो जैसे आपने ये सारे फॉर्मूले से रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व किए थे, क्लास नाइन में भी सारे क्वेश्चंस कुछ उसी टाइप के होंगे, बहुत ज़्यादा नया कुछ नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब देखो हम लोग जो यहाँ पे बुक यूज़ करेंगे RS Aggarwal, तो RS Aggarwal बुक में ये जो चैप्टर है Factorization of Polynomial हमारा थर्ड चैप्टर है और इस चैप्टर में टोटल सेवन एक्सरसाइजेज, टोटल सात एक्सरसाइज में बटा हुआ ये चैप्टर। फर्स्ट एक्सरसाइज में जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे किस टाइप के क्वेश्चन हैं, वो सारे कैसे सॉल्व होंगे, by taking out common factor. अभी हम आज वाले वीडियो में हम लोग इसी को पढ़ने वाले हैं। जो सेकंड एक्सरसाइज है उसके जितने भी क्वेश्चन है वो सारे इस फॉर्मूले पे बेस्ड है, a square minus b square. Third exercise के जितने भी क्वेश्चन है वो सब किस पे बेस्ड है, मिडिल टर्म स्प्लिट करने पे बेस्ड है। मिडिल टर्म स्प्लिट करके सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। फोर्थ एक्सरसाइज जो है a plus b plus c के होल स्क्वायर पे है। Fifth exercise a plus b के होल क्यूब पे और ए माइनस बी के होल क्यूब वाले फॉर्मूले पे। और six exercise a cube plus b cube जो हमने यहाँ पे लिख रखा है। और जो ये सेवेंथ एक्सरसाइज है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्लास नाइन के लिए, बिल्कुल भी न्यू है। तो ये किस पे बेस्ड है, a cube plus b cube plus c cube minus three a b c. तो कोई भी एग्जाम हो, स्कूल एग्जाम हो, आपका कहीं भी एग्जाम दे रहे हो, ये इस फॉर्मूले से रिलेटेड क्वेश्चन एकदम एग्जाम में रहता ही रहता है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। अच्छा, स्टार्ट करने से पहले हम लोग क्या करते हैं कि एक बार ये सारे फॉर्मूले को समझ लेते हैं, सबके डेरिवेशन को समझ लेते हैं कि कौन सा फॉर्मूला कैसे बना है, ठीक है। फिर वीडियो स्टार्ट करेंगे, ठीक है, मतलब क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। देखो तो सबसे पहला फॉर्मूला है ए प्लस बी का whole square, a square plus b square plus two a b. शायद ये हम लोग क्लास सेवन से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि समझ ले रहे हैं कि ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर से ये कहाँ से आया है, a square plus b square. पाँच मिनट लगेगा, एक बार सबको समझ लो, ठीक है। देखो हमारा ये जो फॉर्मूला है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसके बदले ये कहाँ से आया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का क्या मतलब होता है, a plus b into a plus b, ये होता है इसका मतलब, ठीक है। अब देखो अगर हम दोनों ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आ जाएगा, a plus b into a plus b. तो ए को ए से मल्टीप्लाई करो, ये हो गया ए स्क्वायर। फिर ए को बी से मल्टीप्लाई करो, ये हो गया ए बी। फिर बी को ए से मल्टीप्लाई करो, ये हो गया बी ए। और फिर बी को बी से मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा बी स्क्वायर। तो a square plus b square और a b plus b a, तो दोनों सेम चीज़ लिखा हुआ है। आगे मल्टीप्लिकेशन में कोई भी पहले बाद में लिखा हुआ हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं a b plus a b, जो बी ए लिखा हुआ है उसको भी ए बी लिख लो, तो क्या बन जाएगा a square plus b square और a b plus a b two a b, ठीक है। तो अब किसी किसी बुक में आप देखोगे ये फॉर्मूला इस तरीके से लिखा रहता है, a a square plus two a b plus b square, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप टू ए बी को पीछे में लिख लो या बीच में लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो देखा आपने ये फॉर्मूला किस तरीके से आ रहा है। उसी तरीके से हमारा अगला फॉर्मूला है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर मतलब a minus b into a minus b, तो ये क्या हो जाएगा a into a a square और a into minus b minus a b हो गया, फिर माइनस बी इंटू ए ये हो गया माइनस बी ए, और फिर minus b into minus b ये हो गया प्लस बी स्क्वायर, ठीक है। तो अब देखो a square plus b square और माइनस ए बी और माइनस बी ए लिखा हुआ है, इसको हम लोग इसको भी माइनस ए बी लिख सकते हैं। तो a square plus b square minus a b minus a b ये क्या हो गया माइनस टू ए बी, ठीक है। तो ये देख रहे हो आप, ये फॉर्मूला आ गया। इसके बाद देखो a square minus b square, ये कहाँ से आया formula, a square minus b square equal to हम लोग क्या लिखते हैं a minus b into a plus b. इसको ऐसे समझो कि हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं आर एच एस से, a minus b into a plus b. देखो इसको सॉल्व करेंगे ये आ जाएगा ए इंटू ए ये हो गया ए स्क्वायर, फिर ए इंटू बी तो ये हो जाएगा ए बी, फिर माइनस बी इंटू ए ये हो गया माइनस बी ए, और माइनस बी इंटू बी ये हो गया माइनस बी स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे प्लस ए बी और माइनस ए बी लिखा हुआ, ये भी plus a b minus a b आपस में कैंसिल हो गया, क्या बच गया a square minus b square, ठीक है। समझ में आया है कैसे हो रहा है। देखो इसके बाद जो अगला है a plus b plus c का whole square, a plus b plus c का होल स्क्वायर। देखो इसके बदले देखने में काफ़ी बड़ा लग रहा होगा, कैसे आया समझते हैं। देखो a plus b plus c का होल स्क्वायर हमने पढ़ा है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे तीन टर्म आ गया, तीन टर्म हो चाहे चार टर्म हो चाहे पचास टर्म हो, ठीक है, उसका लॉजिक क्या रहेगा आप देखो। देखो इसमें से क्या करो, किसी भी दो टर्म को एक सिंगल टर्म की तरह एज्यूम कर लो, ठीक है। थोड़ी देर के लिए हम क्या करते हैं, ए प्लस बी के जगह आप के लिख लो चाहे एक्स लिख लो, प्लस सी का होल स्क्वायर। हमने क्या किया, लेट ए प्लस बी को आप एज्यूम कर लो एक्स, या बिना एज्यूम करने भी, बिना एज्यूम किए भी हम कर सकते हैं, ठीक है, सिर्फ समझाने के लिए ऐसा कर रहे हैं। ए प्लस बी के बदले हमने लिख दिया एक्स प्लस सी का होल स्क्वायर। तो अब देखो ये दो टर्म में हो गया, इस टाइप का फॉर्मूला बन गया ना, और इस टाइप का फॉर्मूला के बदले हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं x square plus c square plus two into x into c, ठीक है। एक्स की वैल्यू को वापस पुट कर दो, एक्स का क्या वैल्यू था ए प्लस बी, एक्स के प्लेस पे लिख दो ए प्लस बी का whole square plus c square plus two into x के प्लेस पे वापस से लिख दो ए प्लस बी और इंटू सी। अब देखो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर आ गया, फिर से ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होगा, a square plus b square plus two a b.
plus c square plus two into a, तो two into a plus b into c, तो टू सी को एक साथ कर लेते हैं और फिर बाहर में लिख देते हैं बगल में ए प्लस बी। अब देखो ये क्या हो गया, a square plus b square, c square को पहले लिख लो, plus c square plus two a b plus two c into a, two c a और टू सी इंटू बी ये बन गया टू सी बी। तो रीअरेंज करके लिख लो, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c लिखा हुआ है देखो ये, plus two b c plus two c a, ठीक है। तो देखो इस तरीके से फॉर्मूला आ गया। लेकिन आपको क्या करना है, ये फॉर्मूला सारा मेमोराइज होना चाहिए। ऐसा नहीं कि जब क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं उस वक्त बैठ के फॉर्मूला डिराइव करेंगे और तब क्वेश्चन बनाएंगे, नहीं, तब काफ़ी लेट हो जाएगा। हमें ये सब फॉर्मूला मेमोराइज कर ले, मेमोराइज होना चाहिए। अब देखो उसके बाद ए प्लस बी का whole cube, a plus b का होल क्यूब का मतलब क्या है कि होल क्यूब का मतलब वो चीज़ आपस में तीन बार मल्टीप्लाई हो रही है। तो ए प्लस बी के होल क्यूब को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, a plus b into a plus b into a plus b. अब देखो ये दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा और साथ में ए प्लस बी। अब ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो हमें पहले से ही पता है, या तो दो ऑप्शन है, या तो दोनों ब्रैकेट को मल्टीप्लाई कर लो, लेकिन हम मल्टीप्लाई क्यों करें, हमें इतना दूर का तो पता ही है ना, जब होल स्क्वायर होता है तो वो क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b. तो ये दोनों ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करके क्या आ जाएगा, a square plus b square plus two a b और साथ में क्या है, ए प्लस बी। अब क्या करो, ए स्क्वायर को दोनों से मल्टीप्लाई करो, फिर बी स्क्वायर को दोनों से मल्टीप्लाई करो, टू ए बी को दोनों से मल्टीप्लाई करो। तो ए स्क्वायर इंटू ए ये बन गया ए क्यूब, फिर ए स्क्वायर इंटू बी ये बन जाएगा ए स्क्वायर बी, फिर बी स्क्वायर इंटू ए ये बन गया बी स्क्वायर ए, और बी स्क्वायर इंटू बी ये बन गया बी क्यूब। फिर टू ए बी को मल्टीप्लाई करो ए से, ये हो जाएगा टू ए स्क्वायर बी, और टू ए बी को मल्टीप्लाई करो बी से, ये बन जाएगा टू ए बी स्क्वायर। अब देखो ए क्यूब आ गया, बी क्यूब आ गया, इसको एक साथ लिख लो, a cube plus b cube, और ए स्क्वायर बी यहाँ पे भी है और ए स्क्वायर बी यहाँ पे भी है, तो a square b plus two a square b मिलके हो गया थ्री ए स्क्वायर बी और बी स्क्वायर ए, और ये भी देखो बी स्क्वायर ए लिखा हुआ है, तो बी स्क्वायर ए और यहाँ भी टू टाइम्स बी स्क्वायर है, तो ये क्या हो गया थ्री टाइम्स बी स्क्वायर है, तो ये हो गया a cube plus b cube plus three a square b. Generally हम लोग अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखते हैं, तो ए को पहले कर लो थ्री ए बी स्क्वायर, तो ये आ गया इसका फॉर्मूला, ठीक है। तो हम यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं, ये देखो ए प्लस बी का होल क्यूब यही लिखा हुआ है, इसमें क्या किया हमने थ्री ए बी कॉमन निकाल लिया है, तो अब थ्री ए बी अगर कॉमन निकाल लोगे तो क्या हो जाएगा, a cube plus b cube plus three a b, इसमें भी दिख रहा है थ्री ए बी यहाँ भी दिख रहा है, थ्री ए बी कॉमन आ गया, इसमें से थ्री ए बी बाहर आ गया तो क्या बच गया, ए बच गया, और यहाँ से थ्री ए बी बाहर आ गया तो सिर्फ बी बच गया, तो ये फॉर्मूला आ गया। तो हम लोग दोनों का ही डायरेक्ट यूज़ करते हैं, किसी किसी सिचुएशन में हम लोग ए प्लस बी के होल क्यूब के बदले ये वाला फॉर्मूला लिख लेते हैं, कभी ये लिख लेते हैं, जो ज़्यादा सुटेबल लगे सिचुएशन के हिसाब से उसका यूज़ करो। सिमिलरली आप इसको खुद से निकाल लेना, ए माइनस बी का होल क्यूब को अब देखो इसके बाद वाला एक फॉर्मूला समझते हैं, फिर हम लोग एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। देखो जैसे ये हमने समझा ए प्लस बी का होल क्यूब, मतलब ए प्लस बी को तीन बार लिख लिए, मल्टीप्लाई कर दिए, ये आ गया। ए माइनस बी का whole cube, similarly A minus B को तीन बार लिख लो, तीनों ब्रैकेट को मल्टीप्लाई कर दो, ये चीज़ आ जाएगा, ठीक है। ये देखो A cube plus B cube, और ये इंपॉर्टेंट भी कई बार सिर्फ एग्जाम में यही क्वेश्चन दे देता है कि इसको प्रूव करके दिखाओ, ये फॉर्मूला कहाँ से आया, तो इसको समझना काफ़ी ज़रूरी है। देखो ये वाला फॉर्मूला हम लोग प्रूव कर रहे हैं A cube plus B cube, ठीक है। तो ये देखो हमने जो ये फॉर्मूला लिखा था ए प्लस बी का होल क्यूब, उसके अंदर हमें ये चीज़ दिख रहा है A cube plus B cube, तो हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। देखो इस फॉर्मूले को प्रूव करने के लिए हम इसका हेल्प लेंगे। ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस बी। तो हमें तो सिर्फ A cube plus B cube का वैल्यू चाहिए ना, तो इसको यहीं पे रख लो, बाकी इसको उठा के इधर भेज दो। तो ये हो जाएगा ए प्लस बी का whole cube minus three A B bracket में ए प्लस बी, और राइट साइड में क्या बच गया, A cube plus B cube. अब देखो यहाँ पे लेफ्ट साइड में देखो ए प्लस बी का होल क्यूब, यहाँ पे ये ब्रैकेट ए प्लस बी तीन बार है और ये वाला ब्रैकेट सिर्फ एक ही बार है, तो पूरे में कॉमन निकाल लो, तो ए प्लस बी कॉमन निकल गया, तो क्या बचा, ये वाला ब्रैकेट तीन बार था, एक बार बाहर आ गया तो दो बार बच गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, बीच में माइनस का साइन, ये ब्रैकेट बाहर जा चुका है तो उसके प्लेस पे क्या बचेगा, सिर्फ थ्री ए बी बचेगा, equal to A cube plus B cube. देखो तो मैच किया क्या, A cube plus B cube का क्या फॉर्मूला लिखा हुआ है, ए प्लस बी, ठीक है हमारा आ गया ए प्लस बी, लेकिन उसके बाद लिखा हुआ है A square plus B square minus A B, हमारा मैच नहीं किया अभी तक, तो अब इसको और सॉल्व करना पड़ेगा हमें। देखो A plus B, A plus B का होल स्क्वायर है, इसको आप ऐसे लिख लो A square plus B square plus two A B, break कर दो इस फॉर्मूले को, minus three A B equal to A cube plus B cube. फिर A plus B, A square plus B square plus two A B minus three A B, ये क्या बन गया minus A B, plus two A B minus three A B minus A B हो जाएगा, equal to A cube plus B cube. अब देखो आप पूरी तरीके से मैच कर गया हमारा फॉर्मूला कि A cube plus B cube का ये फॉर्मूला कहाँ से आया, ये रहा उसका प्रूफ, ठीक है। Similarly A cube minus B cube कहाँ से मिल जाएगा, देखो तो यहाँ पे लिखा हुआ दिख रहा है ना A cube minus B cube, तो A cube minus B cube इस वाले फॉर्मूले की हेल्प से निकल जाएगा, उसको आप एक बार खुद से करके देख लेना। और एक आखिरी फॉर्मूला जब हम उस टॉपिक पे पहुंचेंगे एक्सरसाइज जी पे, सेवन्थ एक्सरसाइज पे, तो उसको वहीं पे बताएंगे डिटेल में, ठीक है, क्योंकि उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा बताने में, पाँच मिनट। तो इस वीडियो को लेंदी ना करते हुए अब हम लोग सीधे आते हैं अपने एक्सरसाइज पे।
और अगर आपको स्टार्टिंग में जैसे भी आप बना रहे हो आपको फॉर्मूले याद नहीं, तो अभी आप एक काम करो, एक पेपर में सारा फॉर्मूला लिख लो और उस पेपर को सामने रखो, एक बार देख देख के बनाओ। अगर याद नहीं तो क्या करोगे, देख देख के बनाओ, देख देख के बनाते बनाते हो सकता है फॉर्मूला याद हो जाए, ठीक है। तो चलो स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। हम लोग स्टार्ट करेंगे फर्स्ट एक्सरसाइज से थ्री ए। तो अब हम लोग इस बुक को देख रहे हैं, तो इस बुक में जनरली क्या होता है, RS Aggarwal बुक में किसी भी एक्सरसाइज के पहले काफ़ी सारे एग्जाम्पल दिए हुए रहते हैं, लेकिन जो पहली एक्सरसाइज है उसमें ज़्यादा एग्जाम्पल दिए हुए नहीं है। तो हम लोग एक्सरसाइज के ही क्वेश्चन को कर लेंगे। एग्जाम्पल में टोटल सिर्फ छः एग्जाम्पल है। तो चलो पहले तो छः का छः एग्जाम्पल पूरे करते हैं। पहला एग्जाम्पल है फैक्टराइज करना है, सबका सारे टॉपिक का कॉमन हेडिंग है फैक्टराइज, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा five A square minus two A B, फिर thirty six A cube B minus sixty A square B C. First question भाई टोटल चार पार्ट है, एक दो तीन, five A B plus C minus seven B B plus C. Fourth exercise जो है वो है सिक्स ब्रैकेट में two A plus three B का whole square minus eight two A plus three B. ये सब कुछ नया नहीं है, ये सब क्लास एट में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, जस्ट फॉर रिवीजन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू भी हम लिख लेते हैं, एक साथ सबको सॉल्व कर लेंगे। एक्स ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई का whole cube plus three x square y और ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई, ठीक है। तो टोटल छः ही एग्जाम्पल है, फटाफट करते हैं फिर एक्सरसाइज पे मूव करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे देखो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, five A square minus two A B. यहाँ पे देखो पूरे में कॉमन क्या दिखाई दे रहा है आपको, कॉमन देखो तो, तो यहाँ पे देखो फाइव है, ये टू है, तो ये तो कॉमन नहीं है। यहाँ पे ए दो बार है, दो टर्म है, ये पूरा एक टर्म हुआ, ये पूरा एक टर्म हुआ। ए यहाँ पे दो बार है, ए यहाँ पे सिर्फ एक ही बार है, तो एक बार ए कॉमन आ गया और कुछ भी हमें कॉमन दिखाई नहीं दे रहा है, तो ए कॉमन ले लो, क्या बचेगा यहाँ पे फाइव ए बच गया, बीच में माइनस का साइन, ए बाहर जा चुका है तो क्या बच गया, ये टू बच गया और ये बी बच गया, बस और कुछ नहीं है इसमें, ठीक है, जस्ट फॉर रिविजन। फिर देखो सेकेंड वाला thirty six A cube B minus sixty A square B C. यहाँ पे देखो नंबर नंबर में कुछ कॉमन निकल रहा है तो नंबर नंबर में कॉमन निकाल लो, वेरिएबल में कुछ कॉमन निकल रहा है तो वेरिएबल में कॉमन निकाल लो। तो देखो थर्टी सिक्स और सिक्सटी में कॉमन क्या आ गया, सिक्स नहीं ट्वेल्व, ठीक है, ट्वेल्व के टेबल में थर्टी सिक्स भी आ जाएगा और सिक्सटी भी आ जाएगा, तो ट्वेल्व कॉमन आ गया। आपको मैक्सिमम कॉमन निकालना है, अगर एक बार में पूरा नहीं निकाल पाए तो एक बार में जितना निकाल पाए उतना निकाल लो, फिर सॉल्व करने के बाद दिखेगा अरे इसमें तो कुछ और कॉमन निकल रहा है, सेकंड बार में निकाल लेना, कोई दिक्कत नहीं है। हमें डायरेक्ट दिख गया कि थर्टी सिक्स और सिक्सटी में ट्वेल्व कॉमन है तो ट्वेल्व लिख लिए। अब ए यहाँ पे तीन बार है, ए यहाँ पे दो बार है, तो ए में कॉमन कितना हो गया, दो बार।
तो ए स्क्वायर बाहर आ जाएगा, बी यहाँ पे एक बार है, बी यहाँ पे भी एक बार है, तो एक बार बी बाहर आ गया। यहाँ पे सी है और यहाँ पे सी नहीं है, तो यानी सी दोनों में कॉमन नहीं है, तो सी बाहर नहीं आएगा, बस जितना कॉमन आना था वो आ गया। अब देखो क्या बचा, थर्टी सिक्स में से ट्वेल्व बाहर आ चुका है, तो क्या बचेगा, थ्री। मल्टीप्लाई के टर्म्स में देखना है, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ए तीन बार था, दो बार बाहर आ गया, एक बार बच गया, बी एक बार था, एक बार बाहर आ गया, नहीं बचा। माइनस सिक्सटी में से ट्वेल्व बाहर आ गया, फाइव बच गया, ए दो बार था, दो बार बाहर आ गया, बी एक बार था, एक बार बाहर आ गया, सी था, सी बाहर नहीं आया तो सी बच गया। अभी स्टार्टिंग के क्वेश्चन है, इसलिए हम लोग काफ़ी एकदम एक एक स्टेप एक एक स्टेप एकदम इस बारीकी से समझ रहे हैं। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे हम लोग थोड़ा सा समझना कम कर देंगे, मतलब फिर फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो जो भी स्टूडेंट अगर बीच से देखेंगे तो उनको दिक्कत होगा। आप जो भी वीडियो देखिए पूरे सीरियल वाइज देखिए, स्टार्टिंग से देखिए। स्टार्टिंग का वीडियो हो सकता है कि आपको पाँच मिनट बोर लगे, क्योंकि उसमें मैं काफ़ी बेसिक्स बताता हूँ, तो लेकिन कोई उपाय नहीं है, बताना पड़ेगा भाई, क्योंकि <coughs> हर एक स्टूडेंट का बेसिक्स क्लियर नहीं होता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आगे और सॉल्व नहीं हो सकता, ये हो गया। देखो थर्ड क्वेश्चन, इसमें दिया हुआ है फाइव है ब्रैकेट में b plus c minus seven b b plus c. अब यहाँ पे ध्यान से देखो, b plus सी यहाँ भी दिख रहा है, b plus सी यहाँ भी दिख रहा है, पूरा का पूरा ब्रैकेट कॉमन निकल रहा है, तो पूरा का पूरा ब्रैकेट को बाहर निकाल लो। अच्छा, नंबर के टर्म्स में देखो फाइव है, सेवन है, कुछ कॉमन नहीं निकला। यहाँ पे ए लिखा हुआ है, यहाँ बी लिखा हुआ है, और कुछ कॉमन नहीं है, मतलब ये वाला ब्रैकेट पूरा कॉमन दिख रहा है, तो इस पूरे ब्रैकेट को बाहर निकाल लो, बी प्लस सी को, क्या बचेगा, ये फाइव ए बच गया, बीच में माइनस का साइन, ये सेवन बी बच गया। ठीक है, और जगह नहीं है, बस स्टॉप। इसके बाद देखो फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ पार्ट में देखो दिया हुआ है सिक्स ब्रैकेट में two a plus three b का whole square minus eight two a plus three b. अगर यहाँ भी ध्यान से देखो तो two a plus three b ये पूरा ब्रैकेट यहाँ पे दो बार है और ये पूरा ब्रैकेट यहाँ पे एक बार है, तो एक बार तो बाहर कॉमन निकल गया, two a plus three b पूरा बाहर आ गया। ठीक है, अब देखो और भी कुछ निकल सकता है क्या कॉमन? अगर एक बार में आप और कुछ कॉमन दिखाई दे रहा है तो ठीक है, नहीं तो जितना दिखाई दिया उतना निकाल लो, बाकी नेक्स्ट स्टेप में कर लेना। हमें यहाँ पे साथ में दिख रहा है सिक्स और एट, ये जो ब्रैकेट के बाहर नंबर लिखा हुआ है इसमें भी तो कॉमन है। सिक्स और एट में क्या कॉमन हो गया, टू कॉमन हो गया, तो टू भी साथ में बाहर निकाल लो ना। ठीक है, तो अब देखो क्या बचेगा, ये पूरा ब्रैकेट दो बार था, एक बार ब्रैकेट बाहर आ गया, सिक्स में से टू बाहर आ गया तो थ्री बच गया, ब्रैकेट दो बार था, एक बार बाहर आ गया तो एक बार बच गया, two a plus three b, बीच में माइनस का साइन, एट में से टू बाहर आ गया, फोर बच गया, और ये ब्रैकेट एक ही बार था, एक बार बाहर आ गया तो और कुछ भी नहीं बचा यहाँ पे। तो ये हो गया कंप्लीट टू ब्रैकेट में two a plus three b, लेकिन जनरली हम लोग ब्रैकेट के अंदर ब्रैकेट नहीं रखते हैं, तो अंदर वाले ब्रैकेट को ब्रेक कर दो। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री टू जा six a plus three three जा नाइन बी माइनस फोर, ठीक है, ये हो गया। Factorization का क्या मतलब होता है कि जो भी आपको पॉलिनोमियल दिया हुआ है उसको प्रोडक्ट के टर्म्स में कन्वर्ट करना, मतलब प्रोडक्ट के टर्म्स में। देखो ये एक टर्म आ गया, ये दूसरा टर्म और तीसरा टर्म, तीनों के बीच में क्या है, प्रोडक्ट, ठीक है। और जो ईच फैक्टर आ रहा है ये इसमें से और कुछ भी कॉमन नहीं निकल सकता है, ठीक है। इसके बाद देखो सेकेंड वाला पार्ट, एग्जाम्पल टू। एग्जाम्पल टू में हमें दिख रहा है, यहीं पे चलो लिख लेते हैं, x माइनस वाई का होल क्यूब है, x माइनस वाई सिर्फ एक बार है, यहाँ पे ये ब्रैकेट तीन बार दिख रहा है, यहाँ पे ये ब्रैकेट एक बार है, तो एक बार तो बाहर आ जाएगा x माइनस वाई। और कुछ कॉमन दिख रहा है क्या? देखो यहाँ पे ब्रैकेट के साथ में लिखा हुआ है थ्री एक्स स्क्वायर वाई, यहाँ पे x, तो इसमें एक बार x है, यहाँ पे दो बार x है, तो एक बार x भी बाहर आ गया। अब देखो क्या बचा, ठीक है, ये x बाहर आ चुका है, ये ब्रैकेट तीन बार था, एक बार बाहर आ गया, दो बार बच गया, तो x माइनस वाई का होल स्क्वायर, बीच में प्लस का साइन था, प्लस का साइन दे दो, थ्री बच गया, x दो बार था, एक बार बाहर निकला, एक बार बच गया, y था, y बाहर नहीं निकला है तो y बच गया यहीं पे, और ये ब्रैकेट एक ही बार था, वो एक बार बाहर जा चुका है, तो और कुछ नहीं बचेगा। अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। देखो जनरली हम लोग ब्रैकेट के अंदर ब्रैकेट नहीं रखते हैं, तो x, x माइनस वाई, देखो इस वाले ब्रैकेट के अंदर ये x माइनस वाई का होल स्क्वायर है, तो इसको ब्रेक कर दो, ये हो जाएगा x square plus y square minus two x y, और फिर साथ में लिखा हुआ है प्लस थ्री एक्स वाई, तो ये क्या हो जाएगा x, x minus y, x square plus y square minus two x y plus three x y, ये क्या बन गया प्लस एक्स वाई। बस आगे अब और कोई जगह नहीं है। तो ये कंप्लीट हमारा दो एग्जाम्पल। चलो आगे बढ़ो, इसके बाद देखो थर्ड एग्जाम्पल। इस वीडियो में क्या करते हैं, टोटल छह एग्जाम्पल दिया हुआ है, छह एग्जाम्पल पूरे पूरा करके इस वीडियो को स्टॉप करेंगे हम लोग। एग्जाम्पल थ्री में भी चार पार्ट है। देखो इसमें क्या दिया हुआ है, first part A B plus B C plus A x plus C x. फिर सेकेंड पार्ट यहाँ लिख लेते हैं, चलो सेकेंड पार्ट दिया हुआ है x square plus three x plus x plus three, और थर्ड पार्ट को हम यहाँ लिख लेते हैं six A B minus B square plus twelve A C minus two B C, और fourth part A square plus B minus A B minus A. देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है, चार टर्म दिख रहा है, तो दो दो टर्म है, ठीक है। तो ऐसा कोई भी नहीं है जो पूरे चारों में कॉमन है। जैसे ए है तो ए यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, बी यहाँ पे है तो इसमें है तो इधर नहीं है, ठीक है। तो चारों में कुछ भी कॉमन नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर हम सिर्फ दो दो टर्म में देखें, इन दो टर्म में देखें तो हमें बी कॉमन दिख रहा है, और इन दोनों टर्म में देखें तो x कॉमन दिख रहा है। तो जब भी कोई भी क्वेश्चन आएगा, अगर चार टर्म दिया हुआ है, ठीक है, तो जनरली क्या करो, दो दो टर्म में कुछ कॉमन देखो, अगर चारों में कुछ कॉमन नहीं दिख रहा है तो ठीक है, एक तो ये तरीका होगा। और जैसे जैसे आगे हम लोग बढ़ेंगे तो हम लोग को ये देखने मिलेगा, चार टर्म जब भी दिया रहेगा उसमें से पता चलेगा तीन टर्म मिल के एक साथ फॉर्मूला बन रहा है और एक टर्म बेचारा साइड हो जाएगा। अभी आए, आगे आएगा तो पढ़ेंगे, फिलहाल देखो साथ साथ चलो। <coughs> इन दोनों में क्या दिख रहा है, हमें बी दिख रहा है, तो क्या बच गया, ए प्लस सी। और यहाँ पे दोनों में क्या कॉमन दिखा हमें, एक्स कॉमन है, एक्स कॉमन है तो एक्स कॉमन निकालिए इन दोनों में, तो क्या बच गया, ए प्लस सी। अब देखो ये वाला ब्रैकेट पूरा पूरा कॉमन आ गया, ए प्लस सी, तो ए प्लस सी बाहर आ जाएगा और क्या बचेगा फिर, ए प्लस सी बाहर आ गया तो इसके प्लेस पे क्या बच गया, बी, बीच में प्लस का साइन, ये ए प्लस सी बाहर जा चुका है, इसके प्लेस पे बच गया एक्स, तो बस यही होगा। तो Factorization का कोई ऐसा नहीं कि आप फॉर्मूला चार फॉर्मूला याद कर लोगे तो आपको Factorization के क्वेश्चन बन जाएंगे, नहीं, हर क्वेश्चन अलग टाइप का होता है। Factorization को सिर्फ प्रैक्टिस से ही सीखा जा सकता है, इसका और कोई तरीका नहीं कि आपको फॉर्मूला बोल दें आप फॉर्मूला याद कर लो तो उससे हो जाएगा, नहीं हो सकता है। जो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेगा उतना सीख सकता है। अब यहाँ देखो, यहाँ भी हमें चार टर्म दिख रहा है, तो इन दोनों में देखो, इन दोनों में सबसे पहले दिमाग में यही बात आएगा, अरे चार टर्म दिख रहा है, दो दो में कॉमन निकालो, अगर नहीं निकलेगा तो फिर कुछ और दिमाग लगाएंगे। तो यहाँ पे हमें बी कॉमन दिख रहा है दोनों में, तो चलो बी को निकाल लेते हैं। तो बी कॉमन आ गया, यहाँ से बी बाहर आ गया तो क्या बच गया उसके प्लेस पे, सिक्स ए बच गया। फिर बीच में माइनस का साइन, बी स्क्वायर था, बी एक बार बाहर आ गया, दो बार था एक बार आ गया, तो एक बार बचेगा भाई, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ट्वेल्व और टू में प्लस टू कॉमन आ गया, ए था ए यहाँ पे नहीं है, सी था यहाँ भी सी है, सी कॉमन आ रहा है दोनों में, सी ले लो चलो। तो ट्वेल्व ए सी में से टू सी बाहर आ गया, तो ट्वेल्व में से टू बाहर आया, सिक्स बचा, सी बाहर आ गया, सिर्फ ए बच गया, बीच में माइनस का साइन, टू था टू बाहर आ गया, सी था सी बाहर आ गया, बी बच गया। देखो कुछ मैच किया क्या, हाँ मैच कर गया ना, ये ब्रैकेट पूरा पूरा मैच कर गया, six A minus B, six A minus B, तो सिक्स ए माइनस बी को बाहर निकाल लो। अब क्या बच गया, इसके प्लेस पे बाहर आ चुका है, इसके प्लेस पे यहाँ पे सिर्फ बी बच गया, बीच में प्लस का साइन और ये टू सी बच गया, ठीक है। अगर आपको एट्थ का क्लियर नहीं है हम ये, तो क्लास नाइन में थोड़ी सी दिक्कत होगी, क्योंकि अभी स्टार्टिंग के क्वेश्चन है, इसलिए मैं थोड़ा सा इतना एक एक स्टेप हमें करना पड़ रहा है। अगर इस तरीके से हम करेंगे तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हम नहीं कर पाएंगे, हमें थोड़ा सा अपना स्पीड को बढ़ाना पड़ेगा। तो अगर आपने अभी क्लास एट का बेसिक्स क्लियर नहीं है तो हम अपने चैनल पे भी दो चार पाँच दिन में, एक हफ्ते के अंदर हो सकता है हम क्लास एट के Factorization को भी अपलोड कर दें, आप एक बार वो सारा देख लीजिए, ठीक है। अगर आपका बेसिक्स क्लियर हो जाएगा तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आएगा। क्योंकि क्लास एट में का ये बेसिक है तो नाइन में उतने डिटेल में हम नहीं कर सकते, स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चन है इसलिए हमें इतना बेसिक्स करना पड़ रहा है। अब देखो यहाँ पे x square plus three x, x common आ गया तो क्या बचा एक्स प्लस थ्री, और यहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा है, कुछ भी कॉमन नहीं है मतलब वन कॉमन है तो वन लिख लो या नहीं भी लिखोगे तो भी ठीक है। क्या बच गया एक्स प्लस थ्री। अब देखो एक्स प्लस थ्री कॉमन आ गया, ठीक है, x plus three x plus three common आ गया, तो एक ब्रैकेट में क्या बच गया, एक्स प्लस वन। ठीक है, ये भी कंप्लीट। अब इसके बाद देखो यहाँ पे ए स्क्वायर प्लस बी, इसमें हमें कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा है, चार टर्म है, हमने सोचा दो दो में कॉमन निकाल लेते हैं, लेकिन इस बार इन दोनों टर्म में कुछ भी कॉमन नहीं है। इन दोनों टर्म में है तो इन दोनों टर्म में आप लेके भी क्या करोगे, मान लो चलो एक बार स्टार्ट किए, ए स्क्वायर प्लस बी कुछ कॉमन नहीं मिला, ऐसे ही छोड़ दिए। इन दोनों में हमें माइनस ए कॉमन दिख रहा था तो माइनस ए कॉमन ले लिए, यहाँ पे बच गया बी प्लस वन होगा, क्योंकि जब भी हम लोग ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन रख लेते हैं तो अंदर वाले का साइन चेंज हो जाता है। ठीक है, तो लेकिन कुछ मैच हुआ ही नहीं, आगे कुछ होगा ही नहीं, तो इस टाइप का जब भी सिचुएशन आएगा तो हम लोग क्या करेंगे, चार टर्म दे रखा है कुछ नहीं हुआ तो बीच वाले टर्म को इधर उधर लिख लो, इसको पहले लिख लो, इसको इधर लिख लो, चाहे इसको इधर, ये मतलब जो बीच में दो टर्म रहेंगे ना, इन दोनों को आपस में इंटरचेंज करके एक बार देखना, काम हो जाएगा, ज़्यादातर केस में काम हो जाएगा आपका। तो हम लोग क्या करते हैं, A square minus A B को पहले लिख लिए, फिर प्लस बी को लिख लिए और माइनस ए। इधर उधर करते वक्त साइन चेंज मत करना गलती से भी, जब इक्वल टू पे जंप करता है ना, इक्वल टू के इधर से उधर जाता है, उधर से इधर आता है, तब किसी चीज़ का साइन चेंज होता है। अपने ही प्लेस पे वो इधर उधर हो रहा है तो उस चीज़ का साइन चेंज नहीं होगा। अब देखो यहाँ पे इन दोनों में ए कॉमन दिखाई दे रहा है तो ए कॉमन ले लिए, क्या बचा ए माइनस बी। इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा है तो प्लस वन ले लो, क्या बच गया बी माइनस ए। ब्रैकेट के बाहर हमने प्लस रखा है तो अंदर वाले का साइन चेंज नहीं करेंगे। ठीक है, अब देखो यहाँ पे हुआ क्या, ए माइनस बी है और यहाँ पे बी माइनस ए है, तो ये अभी कॉमन नहीं हुआ, आप गलती मत कर देना कि ए माइनस बी को बाहर निकाल लोगे, ये दोनों अभी कॉमन कहाँ आ रहा है, यहाँ पे ए माइनस बी है, यहाँ पे बी माइनस ए है, तो दोनों को एक जैसा बनाना होगा ना पहले। हाँ, अगर प्लस में रहता ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में लिखा रहता बी प्लस ए, तो दोनों का मीनिंग सेम होता है, प्लस में कोई भी पहले लिखो बाद में लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन ऐसा लिखा हुआ है ए माइनस बी एक ब्रैकेट में और एक ब्रैकेट में लिखा हुआ है बी माइनस ए, तब ये दोनों सेम नहीं है, ये दोनों अलग अलग हो गया। तो हम लोग ये सिचुएशन हम लोग के लिए बहुत कॉमन है और ये बहुत बार अभी बहुत बार रिपीट होना, अभी तो चैप्टर शुरू हुआ है, बहुत बार रिपीट होगा, आप समझ लो इसको क्या किस तरीके से हम लोग हैंडल करेंगे। ए माइनस बी, जब भी ऐसा सिचुएशन मिले कि दोनों मैच कर गया, बस उल्टा पुल्टा रहेगा, तो अब बीच वाले इस ब्रैकेट के बाहर जो भी साइन, इसका साइन चेंज कर देना, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस रहता तो प्लस कर देते। तो ब्रैकेट के बाहर का साइन आप चेंज करोगे तो अंदर वाले का साइन चेंज हो जाएगा, तो अंदर वाले का साइन चेंज हो गया क्या बन जाएगा, ये प्लस बी है तो अब ये माइनस बी हो जाएगा, और ये माइनस ए है तो प्लस ए हो जाएगा। और हम लोग का क्या होता है लिखने का हैबिट, जनरली प्लस वाले को हम लोग पहले लिख लेते हैं, तो हम लोग क्या कर देंगे इसको ए माइनस बी। देखो साइन चेंज हो गया, ये जो प्लस बी था वो माइनस बी हो गया है, जो माइनस ए था वो प्लस ए हो गया है। ठीक, तो अब देखो दोनों मैच कर गया, तो ए माइनस बी कॉमन आ जाएगा, ए माइनस बी कॉमन आ गया तो एक ब्रैकेट में क्या बच गया ए माइनस बी, और एक ब्रैकेट में ए माइनस, यहाँ पे क्या था वन, लिखो नहीं लिखो बात बराबर है, कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर नहीं भी लिखे हो तो भी ठीक है, लिख दिया तो भी ठीक है। तो ये आ गया A minus B A minus one. ठीक है, तो हमारा ये क्वेश्चन चारों कंप्लीट हो गया एग्जाम्पल थ्री का।
इसके बाद देखो एग्जाम्पल 4 5 6, एग्जाम्पल 4 में दिया हुआ है x square plus one by x square plus two minus two x minus two by x, ठीक है। चलो इसको समझो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको समझने से पहले इसको समझो। हमने ये पढ़ा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ये क्या आया, A square plus B square plus two A B, ठीक है। अगर ऐसा रहता ए प्लस मान लो सिर्फ ए प्लस वन बाई ए, ठीक है, कुछ इस तरीके का रहता, चाहे ए प्लस एक बार मान लो वन बाई बी रहता तो ये क्या हो जाता, A square plus one by B square plus two into A into one by B, कुछ इस टाइप का हमें दिखता। लेकिन अगर इस तरीके का रहे A plus one by A, जो यहाँ पे लिखा हुआ है उसी का रेसिप्रोकल यहाँ पे है, ठीक है। तो अब ये क्या होता, ए स्क्वायर पहले वाले का square plus one by A square plus two into two A B वाला पार्ट होता है, two into A into one by A. तो यहाँ पे ये ए और ए कट के ख़त्म हो जाता, तो सिर्फ हमें क्या दिखता है, A square plus one by A square plus two. तो इस इसको देख के तो तुरंत पहचान में आता है, अरे A square B square two A B लिखा हुआ दिख रहा है, तो तुरंत हम लोग इसके बदले अगर कहीं भी हमें ये चीज़ दिखाई दे तो हम लोग तुरंत इसके बदले ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिख लेते हैं। अब लेकिन इसमें तो देखो ए स्क्वायर बी स्क्वायर हमें दिख नहीं रहा है, A square plus one by A square plus two दिख रहा है, इसके साथ में लिखा हुआ कुछ भी दिख नहीं रहा है। दिख क्यों नहीं रहा है, क्योंकि वो आपस में कट के ख़त्म हो चुका है, ठीक है। तो हम लोग अगर कभी भी इस तरीके का एक्सप्रेशन मिले A square plus one by A square plus two, सिर्फ अगर इतना भी लिखा हुआ मिले तो हम लोग क्या करेंगे, A square plus one by A square plus two, इसके बगल में अपने से क्या करेंगे, ए लिख देंगे और वन बाई ए लिख देंगे। अपने से लिखना होगा, बोलोगे अपने से कैसे पता चलेगा, अपने से पता नहीं चलेगा, प्रैक्टिस इस टाइप का देख रहे हो, अब दोबारा अगर इस टाइप का क्वेश्चन मिलेगा तो पता क्यों नहीं चलेगा, ठीक है। तो अपने से क्या करेंगे, ये चीज़ लिख देंगे। तो अब देखो formula complete, A square B square two A B. तो अब इसके बदले हम लोग क्या लिख सकते हैं, A plus one by A का होल स्क्वायर, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आगे से कभी भी अगर इस तरीके का एक्सप्रेशन दिखाई दे तो ये बात तुरंत दिमाग में आ जानी चाहिए कि अरे यहाँ तो ये टू लिखा हुआ है, बेचारा टू अकेले है, इसके साथ का ए और वन बाई ए कट के ख़त्म हो चुका है, इसलिए ये सिर्फ टू दिख रहा है हमें, ठीक है। एक्चुअल में यहाँ पे ए और वन बाई ए है, ठीक है। तो अब देखो, अब ऊपर वाले क्वेश्चन को देखो जो लिखा हुआ है, कुछ वैसा ही दिखाई दिया यहाँ पे, x square plus one by x square plus two, तो हम लोग इसको ऐसे लिखेंगे x square plus one by x square plus two, इसके बगल में x into one by x हमने अपने से लिख दिया। इससे कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि ये तो बात तो कट के खत्म ही हो जाएगा ना, यानी लिखा ना लिखा बात बराबर है। तो ये चीज़ हो गया। और माइनस, अब देखो इन दोनों टर्म में टू कॉमन आ रहा है, यहाँ भी टू एक्स है, एक्स कॉमन नहीं है। देखो यहाँ न्यूमरेटर में एक्स है, यहाँ डिनोमिनेटर में एक्स है, एक्स कॉमन नहीं है, सिर्फ टू कॉमन है। टू न्यूमरेटर में भी है और यहाँ भी टू न्यूमरेटर में, तो टू कॉमन आ गया। ब्रैकेट खींच दो, क्या बच गया, टू निकाल लिया हमने यहाँ, तो एक्स बच गया। बीच में ये जो माइनस का साइन था ये प्लस हो जाएगा। क्यों? जब भी ब्रैकेट के बाहर आप माइनस लिखोगे अंदर का साइन चेंज करना मत भूलना, ठीक है। तो अब ये क्या है, यहाँ से भी टू बाहर निकल गया तो इसके प्लेस पे वन बचा और डिनोमिनेटर में है एक्स, ठीक। अब देखो इसके बदले भी हमने जस्ट बताया था, इसके बदले हम लोग क्या लिख सकते हैं, x plus one by x का होल स्क्वायर माइनस टू और ये x plus one by x. तो x plus one by x देखो क्या हुआ, पूरे में कॉमन आ गया। तो x plus one by x, अगर यहाँ पे x plus one by x, ये ब्रैकेट दो बार है, यहाँ पे एक बार है, तो एक बार कॉमन ले लो, कॉमन लेके बड़ा सा ब्रैकेट खींच दो। दो बार था, एक बार हमने बाहर निकाल दिया, क्या हुआ, एक बार बच गया, x plus one by x लिखो, बीच में माइनस का साइन है लिखो, ये था एक बार बाहर चला गया, उसके प्लेस पे क्या बचा, टू, बस कंप्लीट, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से बनेगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है ये वाला। मतलब क्या करना है आपको, देखो Factorization में ये जो बोल रहे हैं प्रैक्टिस से सीखोगे आप धीरे धीरे। तो अब अगर कहीं पे भी इस तरीके का एक्सप्रेशन आपको दिखाई देगा तुरंत दिमाग में काम करेगा, अरे इस टाइप का एक्सप्रेशन रहता है तो इसको ऐसे बनाया जाता है। इसके बाद देखो दो क्वेश्चन और कर लेते हैं, उसके लिए हम क्यों छोड़ें। एग्जाम्पल फाइव, ठीक है, इसमें दिया हुआ है फैक्टराइज करना है one plus x plus y minus z plus x y minus y z minus z x minus x y z, ठीक है। इसमें देखो इतना बड़ा सा दिख रहा है, छः टर्म दिख रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अरे बाप रे आठ टर्म है इसमें तो। तो अब आप इसमें देखो जनरली चार टर्म होता है तो हम दो दो में कॉमन निकाल लेते हैं, आठ टर्म है तो आप क्या करोगे, यहाँ पे तो कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा है। अगर हम इन दोनों में देखें, इन दोनों में भी देखें तो भी कुछ कॉमन नहीं दिख रहा है। अगर इन दोनों में कॉमन देखते हैं तो चलो वाई कॉमन मिल रहा है, ठीक है। फिर इन दोनों में देखेंगे तो हमें जेड कॉमन दिख जाएगा, लेकिन मान लो यहाँ तो कॉमन निकाल भी लिए तो ये चारों टर्म तो एज it is लिखा रहेगा ना, क्या करेंगे फिर हम इसका, तो एक काम करो रीअरेंज कर लो थोड़ा थोड़ा सबको। जैसे वन है, वन को तो एक सेकेंड, देखो इसको क्या करो ना आप लोग, ऐसे कर लो कि देखो इसमें तीन टर्म दिख रहा है हमें, एक्स वाई जेड, तो एक्स और जेड इसमें भी है, एक्स और जेड इसमें भी है, तो अगर इन दोनों में अगर हम कॉमन निकालते हैं और यहाँ पे है X Y Y Z, Y इन दोनों में कॉमन निकल जाएगा। अगर हम वाई इन दोनों में कॉमन निकाल लेंगे तो एक ब्रैकेट में आ जाएगा। एक बार चलो करके देखते हैं, वाई कॉमन निकाल लिए तो आ गया एक्स माइनस जेड, और इन दोनों में माइनस जेड एक्स कॉमन निकल गया, जेड और एक्स कॉमन निकल जाएगा तो क्या बचेगा, इसके प्लेस पे आ गया वन, अंदर का साइन चेंज हो जाएगा प्लस, ये बच गया वन प्लस वाई, ठीक है। तो अब आप एक काम करो, यहाँ पे एक्स माइनस जेड हमें दिख रहा है, इन दोनों टर्म में y कॉमन निकाल ली तो x माइनस जेड आ गया, एक ब्रैकेट में आ रहा है वन प्लस वाई, तो अगर हम ये वन प्लस वाई को एक साथ ले लें, इस वन प्लस वाई को एक साथ लिख लें तो एक क्या बच जाएगा x माइनस जेड, तो प्लस एक्स माइनस जेड बच गया, ठीक है। तो अब देखो इसको और इसको एक साथ देखो, इन दोनों में क्या दिख रहा है, वन प्लस वाई दिख रहा है, और इन दोनों में क्या दिख रहा है हमें, एक्स माइनस जेड दिख रहा है। तो फिर से रीअरेंज कर लो, इसको ऐसे लिख लो, एक्स माइनस जेड वाले को लिख लो और plus y x minus z इसको लिख लिए। इसके बाद क्या किए, प्लस वन प्लस वाई वाले को लिख लो और माइनस जेड एक्स, जनरली हम लोग अल्फाबेटिकल लिखते हैं तो जेड एक्स को क्या करो, एक्स जेड लिख लो और वन प्लस वाई लिख लो। अब इन दोनों में टर्म में देखो, यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब ब्रैकेट के बाहर वन है, यहाँ भी कुछ नहीं है मतलब ब्रैकेट के बाहर क्या है, वन है। तो x माइनस जेड यहाँ भी है, x माइनस जेड यहाँ भी है, तो अगर हम x माइनस जेड को कॉमन ले लें तो इसके प्लेस पे ये तो पूरा बाहर निकल गया, इसके प्लेस पे क्या बचा वन, बीच में प्लस का साइन, ये पूरा बाहर निकल गया, इसके प्लेस पे क्या बचा y, ठीक है। और देखो यहाँ पे वन प्लस वाई, यहाँ भी वन प्लस वाई, तो अगर वन प्लस वाई को हम कॉमन ले लें, वन प्लस वाई, तो ये क्या बचेगा, इसके प्लेस में ये पूरा बाहर निकल गया, इसके प्लेस पे क्या बचा वन माइनस ये वन प्लस वाई पूरा बाहर निकल गया, उसके प्लेस पे क्या बचा एक्स जेड। अब आप देखो पूरे में यहाँ भी वन प्लस वाई दिख रहा है, यहाँ भी वन प्लस वाई दिख रहा है, तो पूरे में ये पूरा अब एक सिंगल टर्म हो चुका है और ये पूरा एक सिंगल टर्म हो चुका है, तो पूरे में क्या होगा, वन प्लस वाई बाहर निकल जाएगा। तो वन प्लस वाई बाहर निकल गया, ये पूरा बाहर निकल गया, इसके प्लेस में क्या बचा एक्स माइनस जेड, बीच में ये प्लस का साइन, ये बाहर निकल गया, ये क्या बच गया वन माइनस एक्स जेड, ठीक है। तो अब देखो आगे कुछ सिंप्लीफाई इस ब्रैकेट के अंदर कोई कटता हुआ भी नहीं दिख रहा है, कोई और फर्दर सिंप्लीफाई हमें नहीं दिख रहा है, तो हम बस यहीं पे स्टॉप कर देंगे। तो हमारा आंसर आ गया वन प्लस वाई और ब्रैकेट में आ गया क्या वन, पहले वन लिख लो चलो, one plus x minus z और माइनस एक्स जेड। नहीं, इसमें भी और हमें कॉमन दिख रहा है, अभी कंप्लीट कहाँ हुआ, देखो कॉमन कैसे बनेगा, अगर हम यहाँ पे जेड कॉमन ले लें, वन प्लस वाई वन प्लस एक्स को एक तरफ कर लो इन दोनों को, और यहाँ पे माइनस जेड कॉमन आ गया तो क्या बचा, वन प्लस एक्स फिर से बच गया ना। देखो क्या हुआ, यहाँ पे ये वन प्लस एक्स आ गया एक, एक साथ, और z common ले लिए माइनस जेड, ठीक है, तो ये z बाहर निकल गया, इसके प्लेस पे आ गया वन, ब्रैकेट के बाहर माइनस रखें तो अंदर वाले का साइन चेंज हो जाएगा प्लस, और ये x भी बच गया। तो फिर से देखो यहाँ पे क्या हुआ, वन प्लस वाई और ये वन प्लस एक्स कॉमन आ गया, तो ये वन प्लस एक्स के प्लेस पे क्या बच गया, वन बचा, बीच में माइनस का साइन और ये z बच गया, ठीक है, one plus x one plus x बाहर निकल गया। तो फाइनली हमारा क्या आंसर आ गया, देखो वन प्लस वाई एक ब्रैकेट में आ गया, वन प्लस एक्स एक ब्रैकेट में आ गया और वन माइनस जेड एक ब्रैकेट में आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। अच्छा एक बात, कोई ज़रूरी नहीं कि हम इन दोनों टर्म में जैसे y कॉमन निकालते हैं और इन दोनों टर्म में जेड एक्स कॉमन निकालते हैं, अगर हम चेंज भी कर देते हैं, अगर जैसे वाई जेड को इधर लिख देते हैं, ठीक है, तो इन इसमें और इसमें वाई जेड कॉमन निकल जाता है, इन दोनों में भी निकाल सकते थे, हम कैसे भी कर सकते थे। इसको दो तीन तरीके से बना सकते हैं। इस क्वेश्चन को आप एक बार दो तीन तरीके से अलग अलग तरीके से बना के देखो। एक बार जैसे हमने इन दोनों में कॉमन निकाला, आप एक बार इन दोनों को कॉमन निकाल के देखो तो भी बन जाएगा, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। एक क्वेश्चन और फिर ये वीडियो एंड करते हैं, काफ़ी ये वीडियो वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लेंदी हो चुकी है। इसके बाद देखो लास्ट एग्जाम्पल सिक्स, इसमें दिया हुआ है टू एक्स माइनस थ्री का whole square minus eight x plus twelve. देखो इस क्वेश्चन में क्या है, टू एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर दिख रहा है। अगर थोड़ा सा हम ध्यान से देखें, मतलब थोड़ा सा इसमें क्या होता है, एक स्टेप हमें आगे सोचना होता है फैक्टराइजेशन में। तो देखो यहाँ पे भी अगर फोर कॉमन निकल जाएगा तो क्या होगा, टू एक्स माइनस थ्री का whole square minus four common निकल गया, तो यहाँ भी एट में से फोर निकल गया, क्या बचेगा, टू बचेगा और ये एक्स बच गया। ये जो प्लस का साइन था ये हो जाएगा माइनस, क्यों, क्योंकि हमने ब्रैकेट के बाहर माइनस रख लिया है तो अंदर वाले का साइन चेंज होगा। ट्वेल्व में से फोर बाहर चला गया, क्या बचेगा, थ्री। तो आप ध्यान से देखो two x minus three, two x minus three, दोनों प्लेस पे हमें टू एक्स माइनस थ्री दिख रहा है, तो क्या होगा, two x minus three common आ जाएगा। Two x minus three common आ गया, यहाँ पे ये ब्रैकेट दो बार था, एक बार बाहर आ गया, एक बार बचेगा टू एक्स माइनस थ्री, बीच में माइनस का साइन और ये फोर, तो ये हो गया टू एक्स माइनस थ्री और ये हो जाएगा two x minus three minus four मिलके हो जाएगा टू एक्स माइनस सेवन, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा जो एग्जाम्पल में क्वेश्चंस दिए हुए थे कुछ क्वेश्चंस, तो ये कंप्लीट हो गए। तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है, एक्सरसाइज में हमें और क्वेश्चन मिलेंगे, सिर्फ इतने एग्जाम्पल के बेसिस में ये एक्सरसाइज हमारी कवर नहीं होती है, अभी कुछ और हमें करवाना होगा। तो एक काम करेंगे, आप लोग और फर्स्ट एक्सरसाइज में ऐसा बहुत ज़्यादा कुछ भी नहीं है, आप लोग एक बार खुद से बनाओ। हम इस वीडियो को यहाँ स्टॉप कर रहे हैं और इसके बाद क्या करूँगा, मैं Exercise 3A को भी सीरियल वाइज रिकॉर्ड करके अपलोड कर दूंगा, ताकि जिस भी स्टूडेंट को जिस भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आए आप डायरेक्ट वहाँ से उसको देख लेना, ठीक है। लेकिन बनाना टोटल 34 क्वेश्चंस दिए हुए, आप लोग एक भी क्वेश्चन मिस मत करना, पूरा सीरियल वाइज सारा बनाना। चलो वीडियो को स्टॉप करते हैं। आप लोग में से जो भी फर्स्ट टाइम स्टूडेंट हमारे चैनल पे आए हैं, प्लीज़ वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और वीडियो ठीक लग रही है यार तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटी भी बजा लेना, और जो भी एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर है वो तो बता ही देना यार कमेंट करके। चलो वीडियो को स्टॉप करते हैं। जय हिंद।